हेलो दोस्तों, मैं Aakash Garg आज इस वीडियो में आप सभी को LIC मित्र के बारे में बताने वाला हूं। LIC मित्र एक वर्चुअल असिस्टेंट है जिसकी मदद से आप LIC की कुछ सर्विसेज का बेनिफिट ले सकते हैं। आइए पहले जान लेते हैं LIC की किस किस तरह का बेनिफिट इसमें आपको मिल जाता है, उसके बाद हम जानेंगे कि आपको इसे कैसे यूज़ करना होगा। तो अगर हम सर्विसेज की बात करें तो इसमें आप किसी भी पॉलिसी का स्टेटस जान सकते हैं। पॉलिसी स्टेटस में आप जान पाएंगे कि क्या वो पॉलिसी चालू है या क्या वो पॉलिसी लैप्स हो गई है, क्या उसकी पॉलिसी का पेड अमाउंट हो चुका है या क्या वो पॉलिसी सरेंडर हो चुकी है। अगर कोई पॉलिसी चालू है तो आपको इनफोर्स का ऑप्शन देखने को उसमें मिल जाता है। तो जो भी पॉलिसी का स्टेटस है वो यहाँ से आप चेक कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आप किसी भी पॉलिसी का फर्स्ट अनपेड प्रीमियम की डेट भी जान पाएंगे या फिर आप लास्ट पेड प्रीमियम की डेट भी यहाँ से जान सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे आप फॉर्म भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से आप नेफ्ट फॉर्म, रिवाइवल फॉर्म या मैच्योरिटी क्लेम, इस तरह के जो फॉर्म हैं वो डाउनलोड कर पाएंगे। उसके बाद आप किसी प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन जानना चाहते हैं जैसे कि जीवन आनंद, जीवन लाभ, जीवन उमंग, तो जो भी प्रोडक्ट्स हैं LIC के उनकी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आप जान पाएंगे। इसी के साथ साथ LIC और भी काफ़ी ऑप्शन इसमें ऐड करने वाली है। जैसे ही और अपडेट आएगी उसकी इंफॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पे अपने चैनल पर दे दूंगा। तो आइए अब जानते हैं कि LIC mitra को आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा ये बिल्कुल free है, इसके लिए आपको कोई भी पेमेंट नहीं करनी है। LIC agent और LIC customer दोनों ही इन ऑप्शन का बेनिफिट ले सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। मैं यहाँ से क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद आपको एक वेबसाइट ओपन करनी है जो कि है L I C India dot in. ये वेबसाइट ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक नीचे की तरफ एक आइकन आपको देखने को मिल जाएगा जहाँ पे लिखा है LIC मित्र। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा जो कि एक चैट बॉक्स की तरह ओपन हुआ है। यहाँ पर सबसे पहले अगर आप अपनी लैंग्वेज को चेंज करना चाहते हैं तो भाषा बदले पर क्लिक करके अपनी लैंग्वेज को चेंज कर सकते हैं। अभी के लिए यहाँ पर दो लैंग्वेज अवेलेबल हैं, हिंदी और इंग्लिश। तो अभी के लिए हम इसे इंग्लिश में सिलेक्ट कर लेते हैं। सबसे पहले किसी भी पॉलिसी का आप यहाँ पे स्टेटस जान पाएंगे। तो किसी भी पॉलिसी का अगर आप स्टेटस जानना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको टाइप करना है policy information. Policy information type करने के बाद आपको यहाँ पर सेंड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेंड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो रिप्लाई आया है उसमें लिखा है कि आपको पॉलिसी का नंबर एंटर करना होगा। यहाँ पे याद रखना है कि आपको पॉलिसी स्टेटस नहीं टाइप करना है, आपको टाइप करना है पॉलिसी इंफॉर्मेशन। उसके बाद यहाँ पे जो भी रिप्लाई आता है उसके अकॉर्डिंग हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी होगी। तो यहाँ पे मैं पॉलिसी नंबर एंटर कर देता हूँ जिसकी भी मुझे पॉलिसी इंफॉर्मेशन चाहिए। पॉलिसी नंबर टाइप करने के बाद आपको सेंड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप पॉलिसी नंबर सेंड करेंगे उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं रिप्लाई आ चुका है और यहाँ पे हमें डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी होगी। तो जो भी पॉलिसी होल्डर है उसकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे एंटर कर देते हैं।
तो सबसे पहले डेट, उसके बाद स्लैश डाल के मंथ और उसके बाद आपको ईयर यहाँ पे एंटर करना होगा। ये एंटर करने के बाद आपको सेंड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सही डेट ऑफ बर्थ सेंड करेंगे उसके बाद आपको पॉलिसी की इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं स्टेटस पॉलिसी का जो दिखा रहा है वो इनफोर्स दिखा रहा है, यानी कि वो पॉलिसी है जो बिल्कुल चालू कंडीशन में है, ये पॉलिसी लैप्स नहीं है। उसके बाद आप देखते हैं तो मैंने आपको बताया था यहाँ से फर्स्ट अनपेड प्रीमियम की डेट चेक कर सकते हैं, उसके बाद लास्ट पेड प्रीमियम की डेट भी यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। तो पॉलिसी इंफॉर्मेशन में आप ये तीन चीज़ चेक कर पाएंगे। उसके बाद अगर मान लेते हैं आप कोई फॉर्म डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे लिखना होगा डाउनलोड फॉर्म। हम डाउनलोड फॉर्म लिखेंगे तो उसके बाद हमें सेंड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें लिस्ट देखने को मिल जाएगी। इनमें से आप कोई भी फॉर्म डाउनलोड करना चाहते हैं तो उस पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। अभी मैं क्लिक करता हूँ नेफ्ट मैंडे फॉर्म पर। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पे लिखा आ गया है कि आप डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पे हेयर पे क्लिक करना होगा। अगर हम इस पर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे हमें डाउनलोड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ से हम इसे डाउनलोड कर पाएंगे ताकि हम और भी ऑप्शंस को जान पाएँ। अब जानते हैं प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन के बारे में। मान लेते हैं आप यहाँ पे जीवन आनंद के बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ पर हम लिखेंगे जीवन आनंद। तो जैसे ही आप जीवन आनंद लिख के सेंड करेंगे तो आपको जीवन आनंद प्लान की सभी इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पे अगर आप जीवन उमंग के बारे में जानना चाहते हैं तो जीवन उमंग टाइप करके जीवन उमंग के बारे में जान सकते हैं। तो जो भी डिटेल्स आप जानना चाहते हैं वो यहाँ पे डिटेल्स मिल जाएगी। आइए एक बार देख लेते हैं कि अगर कोई पॉलिसी लैप्स हो गई है तो क्या उसका स्टेटस भी यहाँ पे शो कर रहा है या नहीं। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले टाइप कर देता हूँ पॉलिसी इन्फॉर्मेशन। उसके बाद हमें सेंड करना होगा। उसके बाद हमें पॉलिसी नंबर एंटर करना होगा। पॉलिसी नंबर एंटर करने के बाद हमें सेंड करना है। उसके बाद हमें अपने जो भी पॉलिसी होल्डर है उसकी डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी होगी। डेट ऑफ बर्थ एंटर करके आपको सेंड करना होगा। उसके बाद पॉलिसी यहाँ पे स्टेटस आ चुका है जो कि दिखा रहा है लैप्स विदाउट सरेंडर वैल्यू। तो इस तरह से किसी भी पॉलिसी का स्टेटस आप यहाँ से जान पाएंगे। इस आसान तरीके से आप किसी भी पॉलिसी का स्टेटस जान पाएंगे और, और भी काफ़ी जो बेनिफिट्स मैंने आपको बताए हैं उनका यहाँ पे फ़ायदा ले पाएंगे। तो इस तरह की लेटेस्ट वीडियोस मैं आप सभी के लिए लेकर आता रहता हूँ। अगर आप इस तरह की लेटेस्ट वीडियोस चाहते हैं तो आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर इसके लिए आपको कोई डाउट है तो वो आप हमें कमेंट में भी बता सकते हैं।